नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे। तो आप सभी रेलवे के स्टूडेंट के लिए, जैसा कि आप जानते हैं, एनटीपीसी के द्वारा बहुत ही जल्द नोटिफिकेशन आने की संभावना है। तो बात करेंगे इस वीडियो में एनटीपीसी के बारे में, ईच एंड एवरीथिंग, हर एक चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत ही छोटी सी वीडियो होगी लेकिन बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको एक साथ मिलने वाली है। हर एक चीज़ हम यहाँ पे बात करेंगे कि आपका एलिजिबिलिटी क्या होगा, आप कितने एज तक इसमें अपीयर हो सकते हैं और इसके एग्ज़ाम सिलेबस क्या होंगे, कौन-कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ईच एंड एवरीथिंग हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो लास्ट तक बने रहिएगा और उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करते हुए, वीडियो को लाइक करते हुए आप एक बार इस चैनल से जुड़ जाएंगे। ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। रेलवे के पूरी एग्जाम के प्रिपरेशन की जर्नी में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। तो बात करते हैं कि टोटल दस हज़ार आठ सौ चौरासी वैकेंसी प्लस में आने वाली है। संभावनाएं हैं कि ये वैकेंसी बढ़ी जाए, बढ़ाई जाए और ये वैकेंसी डेफिनेटली आपको बढ़ता हुआ नज़र आएगा भी। डेफिनेटली ये वैकेंसी आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। नोटिफिकेशन कब तक आने वाली है, आउट हो चुकी है, इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। आयु क्या होगा, सिलेबस क्या होगी, योग्यता क्या होगी, ईच एंड एवरीथिंग हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पहली बात कि एनटीपीसी का कई सारे बच्चे समझते हैं एनटीपीसी का फुल फॉर्म नहीं, तो एनटीपीसी का मतलब होता है non technical popular category. NTPC का मतलब नेशनल थर्मल पावर प्लांट बिल्कुल भी नहीं है। क्या मतलब है? नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज। ये वो कैटेगरीज होती है जिस कैटेगरीज में आमतौर पे जो नॉन टेक्निकल डिग्री वाले बच्चे होते हैं वो अप्लीकेशन यहाँ पे अप्लाई करते हैं। वैकेंसी टोटल दस हज़ार प्लस वैकेंसी आने वाली है और ये वैकेंसी आपको बढ़ते हुए नजर आएगी, डेफिनेटली बढ़ने वाली है। बहुत सारी प्रेशर है रेलवे के ऊपर, जैसा कि आप जान रहे हैं रेलवे में बहुत सारी भी एक्सीडेंट भी हो रहा है, तो उसको लेकर के सरकार थोड़ी चिंतित चिंतित है और ये वैकेंसी आपको डेफिनेटली बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो इस वीडियो में हम पूरी संपूर्ण जानकारी के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी वैकेंसी की जो डिटेल है वो क्या है। टोटल वैकेंसी दस हज़ार आठ सौ चौरासी अभी फ़िलहाल के लिए है। उसमें से अगर हम देखें तो दो कैटेगरी के लोग इसमें अप्लाई करते हैं, एक ट्वेल्थ पास, एक ट्वेल्थ पास बच्चे अप्लाई करते हैं और एक करते हैं ग्रेजुएशन वाले बच्चे। तो इन दोनों ही बच्चों के लिए अलग-अलग वैकेंसी जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। जो ट्वेल्थ पास वाले बच्चे हैं वो टोटल चार पोस्ट पे अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहला पोस्ट है junior clerk cum typist. Junior clerk cum typist, इस पोस्ट के लिए जो बच्चे अप्लाई करेंगे उनकी टोटल वैकेंसी कितनी है, नौ नौ सौ नब्बे वैकेंसी है। उसके बाद अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट, इनकी वैकेंसी तीन सौ इकसठ है। ट्रेन क्लर्क की वैकेंसी सिक्सटी एट है। और सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, यानी कि टिकट काउंटर पे जो बैठने वाले लोग होते हैं उनकी वैकेंसी सबसे ज़्यादा होती है, कितनी है, नाइनटीन हंड्रेड एटी फाइव, यानी कि उन्नीस सौ पचासी वैकेंसी है। इस तरीके से टोटल ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए देखें तो अभी फ़िलहाल वैकेंसी कितनी है, अभी ट्वेल्थ वालों के लिए वैकेंसी है तीन हज़ार चार सौ चार वैकेंसी। लेकिन ये वैकेंसी डेफिनेटली आपको बढ़ने वाली है और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि बढ़ करके लगभग लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास की वैकेंसी हो जाएगी।
पंद्रह हज़ार के आसपास की वैकेंसी ये डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद ग्रेजुएशन लेवल पे अगर आप देखेंगे तो टोटल आठ पोस्ट है जिस पे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहला है गुड्स ट्रेन मैनेजर, ठीक है ना, इनको ट्रेन मैनेजर कहा जाता है। यही पहले पोस्ट जो था वो गुड्स गार्ड के नाम से जाना जाता था, गुड्स गार्ड, ठीक है। इनकी वैकेंसी कितनी आने वाली है, दो हज़ार छः सौ चौरासी वैकेंसी आने वाली है। उसके बाद chief commercial cum ticket supervisor, इनकी वैकेंसी कितनी है, सत्रह सौ सैंतीस वैकेंसी है। सीनियर क्लर्क टाइपिस्ट की कितनी है, सात सौ पच्चीस वैकेंसी है। और junior account assistant cum typist का कितना है, तेरह सौ इकहत्तर वैकेंसी है। स्टेशन मास्टर जो सभी का ड्रीम जॉब होता है, सब लोग स्टेशन मास्टर बनना चाहते हैं, उनकी वैकेंसी नौ नौ सौ तिरसठ वैकेंसी है। इस तरीके से कुल मिलाकर के सात हज़ार चार सौ उन्नासी वैकेंसी अभी फ़िलहाल हमें देखने को मिल रहा है, पर ये वैकेंसी आपके डेफिनेटली बढ़ने वाले हैं। तो ये हो गई आपकी वैकेंसी डिटेल। उसके बाद आपके मन में बहुत सारे सवाल हैं, उन सभी सवालों का एक एक करके हम जवाब ढूंढेंगे। सबसे पहले सवाल तो यही बच्चों के माइंड में चल रहा है कि सर एग्जाम पैटर्न क्या होगा, क्या-क्या सिलेबस इसमें पूछा जाएगा, वो भी डिस्कशन करेंगे। एलिजिबिलिटी क्या होगा, एलिजिबिलिटी के लिए बच्चे आप पहली बात तो ट्वेल्थ पास होने चाहिए तो आप फॉर्म को डाल सकते हैं, ट्वेल्थ वाले कैटेगरी में आप डाल सकते हैं। उसके बाद आप ग्रेजुएशन अगर कंप्लीट कर चुके हैं, ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो आप जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। कंप्लीट होना ज़रूरी है, दोनों में पास आउट होना ज़रूरी है, आप पास आउट होने चाहिए। अपीयरिंग वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ये एलिजिबिलिटी है। एज की बात करेंगे तो अगर आपकी एज 18 से 30 साल तक है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपको कंसेशन मिलता है, जैसे ओबीसी में है तो तीन साल का कंसेशन मिलेगा। इस तरीके से एससी एसटी के लिए थोड़ा ज़्यादा कंसेशन मिलता है। बाकी जो भी डिटेल होगा जब हमारी वैकेंसी आएगी तो हम डिटेल में इस पर बातें बिल्कुल करेंगे। फॉर्म कब तक आएगा, ये बहुत सारे बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन है कि ये फॉर्म कब तक आने वाला है, इसके बारे में बात करेंगे। तैयारी कैसे करें, अगर एनटीपीसी में हमें जॉब चाहिए तो हम किस तरीके से खुद को तैयार करेंगे, इसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले समझिए एग्ज़ाम पैटर्न क्या है। आपके पास टोटल दो सीबीटी में एग्ज़ाम होंगे, टोटल टू सीबीटी एग्ज़ाम होंगे, दो सीबीटी, एक होगा सीबीटी वन, सीबीटी वन और क्या होगा उसके बाद सीबीटी टू होगा, सीबीटी टू होगा, ठीक है, सीबीटी टू होगा। तो टोटल दो सीबीटी में आपके एग्जाम होने वाले हैं। सीबीटी वन का सिलेबस क्या होगा, किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो देखिए सीबीटी वन में टोटल चार सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, ठीक है ना, चार नहीं तीन ही कह सकते हैं। एक है मैथमेटिक्स, उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग जिसको बोलते हैं, जनरल अवेयरनेस। यहाँ पे science आपके अलग से नहीं पूछे जाएंगे, इसी के अंदर science भी पूछा जाएगा, ठीक है। सीबीटी वन के अंदर ही आपके जो जनरल सॉरी जनरल अवेयरनेस है इसी के अंदर ही आपके science पूछे जाएंगे। मैथमेटिक्स के टोटल थर्टी क्वेश्चन होंगे, तीस सवाल होंगे, रीजनिंग के तीस होंगे और जनरल अवेयरनेस के चालीस क्वेश्चन होंगे। कुल मिलाकर के सौ क्वेश्चन होंगे और इसके लिए सौ मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। और इन क्वेश्चन को करने के लिए 90 मिनट का समय मिलेगा। वन बाई थर्ड का नेगेटिव होता है, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि वन बाई थर्ड जो है नेगेटिव है। तीन क्वेश्चन गलत करेंगे तो एक नंबर आपके काट लिए जाएंगे, ठीक है।
उसके बाद सी बी टी टू है, सी बी टी टू में आप जाएंगे तो उसके लिए आपको क्या करना होगा भाई, कितने सिलेबस पढ़ने होंगे, same as it is syllabus है, मैथमेटिक्स है, रीजनिंग है और जनरल अवेयरनेस है। क्वेश्चन की संख्या यहाँ पे बढ़ चुकी है, 35 क्वेश्चन आपके मैथ्स के आएंगे, 35 क्वेश्चन रीजनिंग के आएंगे और उसके बाद 50 क्वेश्चन जो होंगे वो आपके जनरल अवेयरनेस के आएंगे। तो इस एग्जाम को निकालने के लिए आपको खासा फोकस करना होगा जनरल अवेयरनेस पे। जनरल अवेयरनेस की सिलेबस क्या है, क्या-क्या पूछे जाएंगे, ये भी हम डिस्कशन करेंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। वीडियो को लास्ट तक देखना है बच्चे, बिल्कुल बीच में स्किप नहीं करना है। स्किप करोगे तो अधूरी जानकारी मिलेगी और वो आपके लिए खतरनाक होगा। टोटल 120 क्वेश्चन होंगे और 120 क्वेश्चन के लिए टोटल जो मार्क्स मिलेंगे वो 120 मिलेंगे। इसके लिए 90 मिनट में आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। अगर आप सी बी टी वन में देखो तो 90 मिनट के अंदर 100 क्वेश्चन करना है और सी बी टी टू में देखोगे तो 90 मिनट के अंदर अंदर 120 क्वेश्चन करना है। आपका जो मेरिट बनता है वो इसी से बनता है, क्योंकि मे-, आ, आपका सी बी टी वन जो है वो सिर्फ क्वालिफाई करना है, यानी कि उसको पास करना है, तभी आप सी बी टी टू में बैठ पाएंगे। तो ये आपका सी बी टी टू का सिलेबस है। एक बार डिटेल में बातें करते हैं कि सर उस सिलेबस के अंदर क्या-क्या क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा, ठीक है ना। जैसे मैथमेटिक्स के सवाल जो हैं वो क्या-क्या आएंगे, कौन-कौन से टॉपिक जो है उसके अंदर पूछे जाएंगे, ठीक है, और क्वेश्चन का लेवल कैसा होगा, ये थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि कई बार एग्जाम में जो है इस तरीके से चीज़ें हमें समझने की ज़रूरत पड़ती है ताकि हम उसको आसान तरीके से समझ पाएँ। तो अगर हम बात करें कि मैथमेटिक्स में क्या-क्या टॉपिक आएगा, सबसे पहला नंबर सिस्टम आएगा, एलसीएम एचसीएफ आएगा, टाइम एंड वर्क आएगा, सी I S I आएगा, टाइम एंड डिस्टेंस आएगा, प्रॉफिट एंड लॉस आएगा, मेंसुरेशन आएगा, ट्रिगोनमेट्री आएगा, एवरेज, स्क्वायर रूट, रेशियो। ये टोटल टॉपिक जो है वो एग्जैक्टली सेम टू सेम लिखे गए हैं हमारे, अ, नोटिफिकेशन में। तो ये चीज़ें तो आपको करना ही करना है। अगर क्वेश्चंस की बात करेंगे सर, उनकी क्वेश्चन सबसे ज़्यादा कितनी कहाँ से आएंगे, तो एलसीएम एचसीएफ से हमेशा बच्चे रेलवे में क्वेश्चन ज़्यादा रहता है, 2 से 3 क्वेश्चन रहते हैं। टाइम एंड वर्क से अगर देखोगे तो 2 से 3 क्वेश्चन हमेशा बनते हैं। सी I S I से 2 से 3 क्वेश्चन बनते हैं। टाइम एंड डिस्टेंस ये वाला टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से 3 क्वेश्चन बनते हैं। प्रॉफिट लॉस से 2 क्वेश्चन बनते हैं, मेंसुरेशन से 1 क्वेश्चन बनते हैं, ट्रिगोनमेट्री से 2 से 3 क्वेश्चन बनते हैं। इस तरीके से यहाँ पे अगर आप देखो तो ये सारी डाटा जो है दी गई है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेकर के अपने, अ, पास रख लेना। और आप चाहो, चाहो क्या, मैं तो रिकमेंड करूंगा कि आप अपने हैंड रिटन में इसको खुद से ही कॉपी पेज पे लिख करके, है ना, खुद से इन सारी, अ, चीज़ों को लिख लो और उनके मार्क्स वेटेज भी लिख लो। उससे क्या होगा, जब भी आप सॉल्व करोगे तो आपके दिमाग में रहेगा कि हमें इसको कितना पढ़ना है। उसके बाद अब जाए, चले जाएंगे हम लोग जनरल अवेयरनेस में। तो जनरल अवेयरनेस में क्या-क्या पूछा जाएगा ध्यान से देखेंगे बच्चे। जनरल अवेयरनेस के अंदर टोटल 40 क्वेश्चन होंगे और इसमें से अगर आप science की बात करेंगे तो chemistry, biology और physics, इनकी क्वेश्चन कितने होंगे, 4, 2, 6 और 3, 9। मतलब आप मान के चलो कि 40 में से 10-15 क्वेश्चन के आसपास क्या होंगे, science के क्वेश्चन होंगे। तो यहाँ पे science भी बहुत ज़्यादा वेटेज रखता है। उसके बाद हिस्ट्री आपको पता है, यहाँ से मॉडर्न हिस्ट्री में क्वेश्चन डेफिनेटली पूछे जाते हैं।
ज्योग्राफी के क्वेश्चन आएंगे चार से पाँच क्वेश्चन, पॉलिटी के क्वेश्चन आएंगे एक से दो क्वेश्चन, कंप्यूटर के भी क्वेश्चन आते हैं। ये चीज़ ध्यान देना बच्चा कि यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद स्टैटिक जीके आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, आठ से नौ क्वेश्चन होते हैं। करंट अफेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दस से ग्यारह या ग्यारह से बारह क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद रीजनिंग की बात करते हैं कि रीजनिंग में क्या पूछा जाएगा। रीजनिंग में भी आपके सिलेबस जो है कुछ इस तरीके से है, जैसे पजल्स है, सिलोजिज्म है, वेन डायग्राम है, सेंटेंस अरेंजमेंट है, स्टेटमेंट एजम्पशन है, स्टेटमेंट कंक्लूजन है, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज है, एनालॉजी है, मैथमेटिकल ऑपरेशन है, डायरेक्शन टेस्ट है, ब्लड रिलेशन है, ऑड वन आउट है, सीटिंग अरेंजमेंट है, कोडिंग डिकोडिंग है। इन सभी की वेटेज जो है मैं यहाँ पे लिखा हुआ, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। अदरवाइज आप हमारे teligram channel पे ज्वाइन हो जाना, ठीक है ना, teligram channel पे ज्वाइन हो जाना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और चाहो तो आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हो StudyLyf SSC Railway. तो जैसे ही आप वहाँ पे सर्च करेंगे, ठीक है, उसके बाद आपको वो चैनल मिल जाएगा। उसके फ़ायदे क्या होंगे? उसके फ़ायदे ये होंगे कि ये सारे पीडीएफ जो है आपको मिल जाते हैं और जितने भी क्लासेस होती हैं उन सभी क्लास की पीडीएफ जो है आपको डायरेक्टली वहाँ पे मिल जाएंगे, नोटिफिकेशन भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो ये आपके फ़ायदे होंगे ज्वाइन होने से। अब बात करते हैं तैयारी कैसे करेंगे। तैयारी करने के लिए देखो बच्चा, आपको ना ये सारी चीज़ें तो करनी ही पड़ेगी, मैथमेटिक्स आपको करना ही पड़ेगा, आपको हर दिन मॉक टेस्ट लगाना ही पड़ेगा, रीजनिंग करना ही पड़ेगा। लेकिन science के लिए हम क्या करेंगे, तो science के लिए आपको कुछ नहीं करना, हमारे ही चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाना है और वहाँ पे आपको बहुत सारी कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट में बेहतरीन ढंग से मिल जाएगी। जैसे अगर आप हमारे चैनल पे जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो सबसे पहले मिलेगा RRB New Vacancy। इसमें हम बताते हैं कि नई वैकेंसी से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम चले जाएंगे एनसीईआरटी चैंपियन सीरीज़ में। ये सीरीज़ आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, रेलवे के हर एक छात्र के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टोटल बाईस क्लास हो चुकी है और ऑलमोस्ट हम physics कंप्लीट कर चुके हैं। Railway ALP PYQ question भी यहाँ पे है और रीजनिंग के क्वेश्चन भी यहाँ पे मिलेंगे, मैथमेटिक्स के भी यहाँ पे क्लासेस आपको मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है एनसीईआरटी चैंपियन सीरीज़। ये चैंपियन सीरीज़ जो है हर बच्चों के पास होना चाहिए, हर बच्चा इसको पढ़े होना चाहिए। जब आपका एग्ज़ाम होगा उसके बाद आप देखोगे कि कितने सारे फ़ायदे आपको इससे मिलने वाला है, डायरेक्टली फ़ायदे मिलेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है आप सभी बच्चों को ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। आप सभी बच्चे इसे लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलेंगे फिर से नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, thank you so much, bye bye, take care.